Chat GPT versus Google Bard हाल ही में Google ने अपने एआई आधारित चैटबॉट मॉडल bard को नई खूबियों और सुधारों के साथ भारत में भी उपलब्ध करवा दिया है। यहाँ हम chat gpt और bard की खूबियों को जानने की कोशिश करेंगे। बीते साल ही अमेरिका की एआई स्टार्टअप कंपनी OpenAI ने इंसानों जैसे बात करने वाले चैटबॉट मॉडल chatgpt को पेश किया। यह अपनी तरह का पहला मॉडल था जो ह्यूमन लाइक text जनरेट करने की खूबी से यूजर्स को लुभा रहा था। हालांकि समय के साथ जहां एक ओर chatgpt की लोकप्रियता बढ़ने लगी, वहीं बड़ी टेक कंपनियों माइक्रोसॉफ्ट, मेटा और Google का ध्यान भी इस टेक्नोलॉजी की ओर आया। वर्तमान में chatgpt एक अकेला ऐसा एआई मॉडल नहीं है जो इंसानों का काम आसान बना रहा है। इस कड़ी में Google के bard की भी एंट्री हो चुकी है। bard को इस बार कई बड़े सुधार और खूबियों के साथ लाया गया है। इस आर्टिकल में आपको bard की उन खूबियों को बता रहे हैं जो OpenAI के chatgpt से इसे अलग बनाती है। फोन पर chatgpt तो नहीं, लेकिन मिलेगा bard। ChatGPT की बढ़ती लोकप्रियता के बाद भी इस मॉडल का अभी तक वेब वर्जन ही मिलता है। ChatGPT को स्मार्टफोन में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, जबकि यूजर्स की सुविधा के लिए bard मोबाइल वर्जन के साथ भी आता है। text के साथ इमेज का भी जवाब देता है। bard ChatGPT की बात करें तो यह एआई मॉडल text के रूप में ही सवालों के जवाब देता है। दूसरी ओर बेहतर जवाबों के लिए bard में यूजर को text के साथ इमेज की सुविधा भी मिलती है। इमेज वॉइस के जरिए भी पूछिए सवाल। Google Bard के एडवांस फीचर की मदद से यूजर इमेज और वॉइस के जरिए भी सवाल पूछ सकेगा। हालांकि यह फीचर भविष्य में लाया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर chatgpt इमेज और वॉइस जनरेट करने की खूबी के साथ नहीं आता है। जवाबों को सहेज कर रखने की मिल रही सुविधा Google Bard का इस्तेमाल भारत में भी किया जा रहा है। Bard को इस्तेमाल करने के साथ ही bard में जवाबों को कॉपी कर सेव करने की सुविधा मिलती है। इन जवाबों को जीमेल या डॉक्स में रखा जा सकता है। वहीं chatgpt में बाय डिफॉल्ट ऐसी सुविधा नहीं मिलती। यूजर की प्रोफेशनल लाइफ होगी आसान। भविष्य में bard को जीमेल में इंटीग्रेट किया जा सकता है। ऐसे में स्पैम, मेल सेंड और रिसीव करने में एआई यूजर की मदद प्रोफेशनल कामों में भी कर सकेगा। वहीं दूसरी ओर chatgpt का इस्तेमाल केवल वेबसाइट तक ही सीमित है। कोडिंग में भी मददगार bard को 20 से ज्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सपोर्ट के साथ लाया गया है। ऐसे में यूजर को C plus plus, Python, Java, TypeScript, JavaScript जैसी लैंग्वेज के साथ काम करने में भी सहूलियत मिलेगी। हालांकि chatgpt इतनी लैंग्वेज सपोर्ट के साथ नहीं आता। इंटरनेट का इस्तेमाल Google Bard में इंटरनेट एक्सेस करने की सुविधा मिलती है। इस मॉडल में जवाबों को ज्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने का।